हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आज हम कक्षा दूसरी गणित में अध्याय दो संख्याएँ पढ़ने वाले हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. प्रश्न पहला, कौन किस स्थान पर है? यहाँ पर हमें कुछ जानवर दिखाई दे रहे हैं, जिनमें पहले स्थान पर है हाथी, दूसरे पर है घोड़ा, तीसरे पर है ऊँट, चौथे स्थान पर है शेर और पांचवें स्थान पर है बैल। अब चित्र को देखकर हमें नीचे दिए हुए प्रश्नों के उत्तर देना है। पहला प्रश्न है, पहले स्थान पर कौन है? पहले स्थान पर है हाथी, तो हम डिब्बे में लिख देंगे हाथी। प्रश्न दूसरा, तीसरे स्थान पर कौन है? तीसरे स्थान पर है ऊँट, तो हम डिब्बे में लिख देंगे ऊँट। प्रश्न तीसरा, शेर का कौन सा स्थान है? शेर का स्थान है चौथा, तो हम डिब्बे में लिख देंगे चौथा। प्रश्न चौथा, घोड़े का कौन सा स्थान है? घोड़े का स्थान है दूसरा, तो हम डिब्बे में लिख देंगे दूसरा। अब आप सभी बच्चे पाँच पाँच के समूह में बढ़ जाइए और एक पंक्ति बनाइए, जिसमें कम हाइट का बच्चा सबसे आगे, उसके पीछे उससे ज़्यादा हाइट का बच्चा और इस तरीके से सबसे पीछे सबसे ज़्यादा हाइट का बच्चा। अब देखिए आपकी पंक्ति में सबसे छोटा बच्चा कौन है और सबसे लंबा बच्चा कौन है। है ना यह गतिविधि बहुत ही मज़ेदार। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, कौन किस स्थान पर? यहाँ चित्र में हमें पांच बच्चे दिखाई दे रहे हैं। पहले स्थान पर है राकेश, दूसरे में है मीना, तीसरे में है संजय, चौथे स्थान पर है रवि और पांचवें स्थान पर है गीता। अब इस चित्र को देखकर हमें नीचे दिए हुए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। प्रश्न पहला, पहले स्थान पर राकेश है। चित्र में देखिए, पहले स्थान पर राकेश खड़ा है, तो हम प्रश्न के सामने लिखेंगे हाँ।
प्रश्न दूसरा, कौन दूसरे स्थान पर है? चित्र को देखिए, दूसरे स्थान पर खड़ी हुई है मीना। तो हम प्रश्न के सामने लिखेंगे मीना। प्रश्न तीसरा, पांचवें स्थान पर कौन है? चित्र को देखिए, पांचवें स्थान पर खड़ी है गीता। तो हम प्रश्न के आगे लिखेंगे गीता। प्रश्न चौथा, संजय कौन से स्थान पर है? चित्र को देखिए, संजय तीसरे स्थान पर खड़ा है। तो हम प्रश्न के सामने लिखेंगे तीसरा। प्रश्न पांचवा, रवि का स्थान कौन सा है? चित्र को ध्यान से देखिए, रवि चौथे स्थान पर खड़ा है, इसलिए हम प्रश्न के आगे लिखेंगे चौथा। आप सभी अलग-अलग वस्तुओं के साथ भी इसका अभ्यास करें कि कौन सी वस्तु किस स्थान पर रखी है। अगला है रेलगाड़ी के डिब्बे। यहाँ चित्र में आपको दिखाई दे रहा होगा, सबसे शुरू रेलगाड़ी में एक इंजन है और उसके पीछे आठ डिब्बे लगे हुए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। चलिए देखते हैं हमें क्या करना है। प्रश्न पहला, तीसरे डिब्बे पर सही का चिन्ह लगाओ। चलिए देखते हैं तीसरा डिब्बा कौन सा है। पहला, दूसरा, तीसरा, ये है तीसरा। इसके ऊपर हम सही का चिन्ह लगा देते हैं। अगला है आठवें डिब्बे पर क्रॉस का निशान लगाओ। अब देखते हैं आठवां डिब्बा कौन सा है। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां। ये है आठवां डिब्बा। इस पर हम क्रॉस का निशान लगा देते हैं। पांचवें डिब्बे में जीरो बनाओ। अब देखते हैं पांचवा डिब्बा कौन सा है। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। ये है पांचवा डिब्बा। इस पर हम जीरो का निशान बना देते हैं।
अगला है सातवें डिब्बे में त्रिभुज का निशान लगाओ। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां। यह है सातवां डिब्बा। इस पर हम त्रिभुज का निशान बना देते हैं। यहाँ पर पेज नंबर फिफ्टीन और सिक्सटीन का अभ्यास कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के अभ्यास को कंप्लीट करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.